हेलो एवरीवन, मेरी रोज़ की क्लिनिकल प्रैक्टिस में मैं काफ़ी बार ऐसे पेशेंट से मिलती हूँ जिन्हें ये अवेयरनेस नहीं है कि उन्हें अपनी skin की प्रॉब्लम के लिए किस डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। तो काफ़ी बार आप dermatologist को skin की प्रॉब्लम के लिए कंसल्ट ना करके कुछ ऐसे डॉक्टर्स को कंसल्ट कर लेते हैं जो आपकी परेशानी को ठीक करने के लिए पूरी तरह क्वालिफाइड नहीं हैं। ऐसे में अगर skin की एलर्जी हो या कोई बर्न हो तो ऐसे में सही समय पर dermatologist से इलाज ना होने पर आपको अपनी प्रॉब्लम को ठीक करने में ज़्यादा लंबा समय लग सकता है। इसके अलावा कुछ दवाई जैसे कि स्टेरॉयड खाने और लगाने में अगर आपके डॉक्टर पूरी तरह क्वालिफाइड नहीं हैं तो हो सकता है कि उन्हें और आपको ये ना पता हो कि स्टेरॉयड लंबे समय तक खाने या लगाने से क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और उसका नुकसान आपको उठाना पड़े। और काफ़ी बार कुछ केमिकल पील्स या aesthetic प्रोसीजर्स जैसे कि लेज़र्स या बोटॉक्स जैसी चीज़ें अगर आप क्वालिफाइड dermatologist से ना करवाएं तो उसमें भी ऐसा हो सकता है कि आपको वैल्यू फॉर मनी ना मिले या आपको जितना टाइम और मनी आपने इन्वेस्ट किया है उसके हिसाब से रिज़ल्ट ना दिखे। तो ये सब चीज़ों के लिए अवेयरनेस जगाने के लिए ये वीडियो मैं बना रही हूँ आपको ये समझाने के लिए कि dermatologist कौन होते हैं, उनकी क्या क्वालिफिकेशन होती है और आप किस तरह की skin की प्रॉब्लम्स के लिए उनको कंसल्ट कर सकते हैं। Dermatologist डॉक्टर्स होते हैं, इन्होंने पाँच साल का mbbs किया होता है और ये mbbs की ग्रेजुएशन करने के बाद इन्होंने दो साल या तीन साल का पोस्ट ग्रेजुएशन किया होता है, जिसमें कि ये md, dnb, DVD, DDV या ddvl हो सकते हैं और यानी कि इन्होंने md, dnb या डिप्लोमा किया होता है dermatology में। क्लिनिकल dermatology प्रॉब्लम्स जैसे fungal infection, eczema, hair fall, pimple, psoriasis के अलावा कॉस्मेटिक dermatology प्रॉब्लम्स जैसे पिगमेंटेशन के लिए लेज़र्स और केमिकल पील्स, एंटी एजिंग के लिए बोटॉक्स और फिलर्स के लिए dermatologist पूरी तरह से क्वालिफाइड हैं। अगर आप एक क्वालिफाइड एलोपैथिक dermatologist को कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप उनकी क्वालिफिकेशन प्रिस्क्रिप्शन पर चेक कर सकते हैं। उनके प्रिस्क्रिप्शन पर उनका नाम, उनकी क्वालिफिकेशन जैसा कि मैंने बताया mbbs के साथ MD dermatology, DNB dermatology, DDV, DVD या ddvl dermatology होना चाहिए। इसके अलावा उनका एक रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। रजिस्ट्रेशन नंबर से ये पता नहीं चलता कि आपके डॉक्टर dermatologist हैं या सिर्फ mbbs हैं या उन्होंने mbbs के बाद किसी और फील्ड में स्पेशलाइजेशन करी है। ऐसे में आप अपने dermatologist का iadvl नंबर देख सकते हैं। iadvl का मतलब है Indian Association of Dermatologist, Venereologist and Leprologist. तो iadvl नंबर उनको दिया जाता है जो India के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से क्वालिफाइड हैं dermatology प्रैक्टिस करने के लिए India में। आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आपको अपनी skin problems के लिए अपने नियरेस्ट एक्सपीरियंस्ड और क्वालिफाइड dermatologist को ढूंढने में मदद मिलेगी।